हेलो, इस वीडियो में आज हम computer gk की अगली वीडियो के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन है, कंप्यूटर को इंटरनेट में जोड़ने में मदद करता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A NetFit, option B browser, option C cable या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसमें जो सही आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन बी ब्राउज़र। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ओआरजी का संबंध किस क्षेत्र से है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, गैर व्यावसायिक, ऑप्शन बी शिक्षा, ऑप्शन सी संगठन या ऑप्शन डी व्यावसायिक। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी संगठन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डॉट कॉम डोमेन का संबंध है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए व्यापारिक संस्था, ऑप्शन बी व्यक्तिगत विशेषता, ऑप्शन सी कला से संबंध या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए व्यापारिक संस्था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट की सुविधा कब से प्रारंभ हुई थी? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A 1992, option B 1993, option C 1994 या ऑप्शन डी 1995। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी 1995। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, वेबसाइट का एड्रेस निम्नलिखित में से कहलाता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A user ID, option B user address, option C URL या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यूआरएल। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ईमेल का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, electrical mail, option B electronic mail, option C English mail, option D essential mail. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी ईमेल को इलेक्ट्रॉनिक मेल बोला जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सूचना राजपथ किसे कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए इंटरनेट को, ऑप्शन बी ईमेल को, ऑप्शन सी फ़ोन को या ऑप्शन डी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए इंटरनेट को सूचना राजपथ कहते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ईमेल के जन्मदाता किसे माना जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A Ray Tomlinson, option B Bill Gates, option C Lincoln, option D Charles Babbage. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए रे टॉमलिसन को ईमेल का जन्मदाता माना जाता है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A Von Neumann, option B J S Kilby, option C Tim Berners Lee, option D Charles Babbage. तो इसका जो सही आंसर है वो यहाँ पे ऑप्शन सी है, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A H T M L, option B Java, option C T C P oblique I P, option D ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option C T C P oblique I P, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, वेब पेज को रीलोड करने हेतु कौन सा बटन दबाया जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A reload, option B restore, option C refresh, option D इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी रिफ्रेश बटन को दबाया जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ईमेल लिखना किसके समान है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए फ़ोन पर बातें करना, ऑप्शन बी पत्र लिखना, ऑप्शन सी पैकेज भेजना या ऑप्शन डी तस्वीर बनाना। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी पत्र लिखना। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ईमेल का भाग नहीं है? तो यहाँ पे ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चार ऑप्शन में से कौन सा सिंबल ईमेल का भाग नहीं है? तो यहाँ पे ये जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, ये ईमेल का भाग नहीं है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन निःशुल्क मेल सेवा प्रदान करता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A Rediffmail, option B Yahoo, option C Hotmail या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी ये सभी निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एम एस ऑफिस 2000 को किस कंपनी ने बनाया? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A Corel, option B Lotus, option C Microsoft या ऑप्शन डी नोवेल। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी माइक्रोसॉफ्ट, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A Paul Allen, option B Bill Gates, option C A और बी या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी ए और बी।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विंडोज़ सॉफ्टवेयर का निर्माण किया गया। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए विप्रो द्वारा, ऑप्शन बी एप्पल द्वारा, ऑप्शन सी आईबीएम द्वारा या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी आईबीएम द्वारा विंडोज़ सॉफ्टवेयर का निर्माण किया गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विंडोज़ 98 का विकास कब हुआ? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए 2000 को, ऑप्शन बी 2003 को, ऑप्शन सी 1998 को या ऑप्शन डी 1999 को। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी 1998 को विंडोज़ 98 का विकास हुआ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश कौन सा है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए चीन, ऑप्शन बी रूस, ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका या ऑप्शन डी न्यूजीलैंड। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कीबोर्ड को हिंदी में क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन ए सूचना देने वाला, ऑप्शन बी कुंजी पटल या ऑप्शन सी कीबोर्ड या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी कुंजी पटल, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बाय डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट किस मोड में प्रिंट होता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A portrait, option B page setup, option C landscape, option D इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए पोर्ट्रेट, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डायरेक्टरी में डायरेक्टरी को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए mini directory, option B junior directory, option C port directory या ऑप्शन डी सब डायरेक्टरी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी सब डायरेक्टरी, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, परस्पर संबंधित रिकॉर्ड के समूह को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A data sheet, option B spreadsheet, option C database या ऑप्शन डी यूटिलिटी फाइल। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी डाटाबेस, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाल लहर का निशान क्या दर्शाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ग्रामर त्रुटि या ऑप्शन बी स्पेलिंग में त्रुटि या ऑप्शन सी प्रिंटिंग त्रुटि या ऑप्शन डी एड्रेस ब्लॉक। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी स्पेलिंग में त्रुटि, इसका सही आंसर है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक्सेल में सेल की पहचान निम्न में से कौन करता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए नाम, option B formula, option C address या ऑप्शन डी लेबल। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी एड्रेस, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में सुपर कंप्यूटर परम का निर्माण कहाँ किया गया? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए पुणे में, ऑप्शन बी हैदराबाद में, ऑप्शन सी दिल्ली में या ऑप्शन डी बंगलोर में। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए पुणे में, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निर्वात ट्यूब किस पीढ़ी के कंप्यूटरों से संबंधित है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर, ऑप्शन बी द्वितीय पीढ़ी कंप्यूटर या ऑप्शन सी तृतीय पीढ़ी कंप्यूटर या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर प्रयोग करते थे। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A vacuum tube, option B resistor, option C silicon chip या ऑप्शन डी मैग्नेटिक कोर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वैक्यूम ट्यूब, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है वो है गूगल क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A browser, option B virus, option C search engine या ऑप्शन डी ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी सर्च इंजन, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, आईबीएम क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A software, option B program, option C company या ऑप्शन डी हार्डवेयर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी कंपनी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर बंद होने पर किसके कंटेंट्स नष्ट हो जाते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A storage, option B memory, option C output या ऑप्शन डी इनपुट। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी मेमोरी, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम बोर्ड को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A motherboard, option B integrated circuit, option C microchip या ऑप्शन डी प्रोसेसर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए मदरबोर्ड, इसका सही आंसर है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A tape, option B bus, option C printer या ऑप्शन डी डिस्क। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी प्रिंटर, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस यंत्र का नाम बताइए जो कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A scanner, option B printer, option C C D ROM, option D modem. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी मॉडेम, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में विंडो एक प्रकार है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए हार्डवेयर का, ऑप्शन बी सॉफ्टवेयर का, ऑप्शन सी दोनों का या ऑप्शन डी किसी का नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी सॉफ्टवेयर का। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर वायरस केवल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो मुख्यतः नष्ट करते हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए आंकड़ों को, ऑप्शन बी हार्डवेयर को, ऑप्शन सी प्रोग्राम को या ऑप्शन डी उपकरणों को। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर डाटा का सबसे छोटी इकाई है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A byte, option B bit, option C file या ऑप्शन डी रिकॉर्ड। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी बिट, इसका सही आंसर है। तो इस वीडियो में हमने computer gk के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।